हेलो प्रेंड्स मैं हूं सुनीत था और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल फूटकार्ट आज हम बनाने वाले वेजिटेबल स्पेशल कड़ी तो आपके पास जितनी भी वेजिटेबल्स हैं जो कड़ी में डल सकती हैं आप वो सब डाल दीजिए और बनाए एक टेस्ट और मतरली हैं आप इसमें मुनगे की फली ले सकते हैं और साथ में आपको जो भी सबजे अडी करनी हैं बिनडि बेलगन तो असमें यहां इसक्टी आप संदियों कर सकते हैं रहे हैं तो यह तो रहा हमारा वेजिटेबल्स दभी अब हम तड़क लगाने वरी चीजे ले रहे हैं तो यहां मैंने लिए हैं थोड़ी सूखी लाल मिर्च, एक चमच मैथी दाना, एक चमच जीरा लिया है, आदे चमच राई के दाने लिए हैं और कुछ कड़ी पत्ता लिए इसलिए और ही तो बिल्कुल कंपल सदी है कड़ी म इसलिए वह मैं आपको बता नहीं रहे हैं और डारेक्ट दालते हुए दिखा दूँगी और साथ ही ले रहे हैं कड़ी में सब ज़्यादा इंपोर्टन बेशन तो यहां मैं एक कड़ी बेशन ले रहे हूं रेगुलर बेशन है अब इसके लिए हम दही का भी यूज कर सकत इसे कड़ी का स्वाथ तो और बढ़ी जाता है वैसे भी वेजिटेबल कड़ी बहुत अच्छी लगती है और अगर मिट्टी के बरतन में बनाए तो उसकी सौंधी सौंधी खुश्बू उसकरी में एड हो जाती है तो यहां मैं अब हांडी में डाल रही हूं तेल तो यहा ले रहे हैं हम तीन चम्मच तेल चम्मच चोटी है जादा गहरी नहीं है बस वो दिखती है कि हां बढ़ी है क्योंकि सब्जियां है तो इनको भुनने के रहे हमें थोड़ा तेल लगेगा तेल अच्छी तरह गरम हो गया है अब हम इसमें सबसे पहले डाल रहे हैं एक पिं सूके मसाले पहले जब अच्छे से चतक जाएंगे अधल हम इसमें पाले भून गये हैं अब हम इसमें डाल रहे हैं व्सक्याइव ल में लहसुन हलका सा फ्राई हो जाए तो इसमें हम डाल दे रहे हैं अद्रग को हम बहुत देर नहीं भूनेंगे उससे पहले ही हम इसमें डाल देंगे प्याज क्योंकि प्याज को पकने में थोड़ा सा काइम ज्यादा लगता है और थोड़ी बुनी वह अच्छी लगती है तो हम प्याज दाल रहे हैं और साथ में ही डाल दे रहे हैं गाजर और गोडी क्योंकि इनको यह तीनों सब्जियों को थोड़ा सा ज्यादा काइम लगत अब इसी समय हम डाल सकते हैं इसमें हल्दी तो यहां मैं छोटी चमच से आदी चमच के करीब हल्दी ले रही हूं सब्सक्राइब में बहुत ज्यादा करने क्योंकि यह कड़ी के साथ पक जाएंगी अब मैं इसमें यह सब्सक्राइब दाल दे रही हूं चमला में चमाटा रोटा माटा यहां मैं ले रहे हूं एक कटोरी बेशन इसे हम एक बोल में डालेंगे और इसमें हम मठा थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और एक विश्कर के हल्प से इसे इस तरह से गोलते जाएंगे ताकि इसमें लंप्स ना रहें चाहे तो आप मिक्सी जार में डालकर इसे इंचिंग मोद पर मिक्स कर सकते हैं तो यह बहुत जल्दी इजिली मिक्स हो जाता है अब इसमें हम पचा हुआ और मठा भी एड़ करते जाएंगे यह मिलाने के बाद आप एक बार या तो मठे को पहले टेस्ट कर लें कि बहुत खटा तो नहीं है आपको कितनी खटी-कड़ी पसंद है कुछ लोग बहुत खटी-कड़ी खाते हैं कुछ लोग थोड़ी फीकी अब इसे वेजटेबल में डाल देंगे तो मैं यहां थोड़ा सा खटा लग रहा है मैंने टेस्ट किया तो इसमें थोड़ा सा पानी भी डालूंगी तो अभी इसमें जगे नहीं है इसलिए डारेक्ट हम हांडी में ही पानी डाल लेंगे तो देखे वेजटेबल हल्द की सी इसमें पक गई है ओबर कुख हमें करना नहीं है क्योंकि हमें दो इसे कड़ी के साथ पकाettsा है तो अब हमने हल्दी इसमें डाल चुके है तो यह सीई देमठेवाला बेसन इसमें मिलाएंगे और देखे अभी इसमें लगा हुआ है तो मैं इसमें और पानी आट कर दे रहे हूँ यह जाएगा इसमें और सिनाव पानी देखे हानी फुल हल्दी हम मिला ही चुके हैं अब इसमें मिलाएंगे हम नमक नमक आप अपनी टेस्ट के अकॉडिंग मिलाएगे यहमें छोटी चम उबसे दोैगे कुछ लोग कडी में थोड़ी सी चीनी डौड़के खाना पसंद करते हैं पर मैं नहीं डालती हूँ अगर आप क्या थोड़ी मीठी सी कड़ी पसंद करते हैं तो आप इसमें चीनी को यह तब फिर हमेंसे चलाना थोड़ी थोड़ी देट लिए छोड़ सकते हैं अभी भी कड़ी खटी है तो मैं थोड़ा सा पानी और एट कर ले रही हूं तेकि कड़ी में अब अच्छे से उबाल आने लगा है तो अब हमेंसे continuous नहीं चलाएंगे इसे continuously चलाने की जरुत नहीं है लेकिन ये बहुत चल्दी उफन के बाहर आ सकती है तो इसके लिए मैं एक प्लेट इस कड़ी में डाल दूगी और इस तरह से इसे अंदर कर दूगी अब इससे इसकी जो bubbles बनेंगे उसकी कारण ये उफनेगी नहीं और ये नीचे गई अब बार अब इसमें जो बॉइल आएगा तो उसकी कारण यहां लेयर नहीं बनेगी और कड़ी बाहर नहीं आएगी देखेगा आप साइट से बबल साने शुरू हो गए इस तरह से इसकाड़ी उफनने से बच जाएगी कड़ी आप गाड़ी खाते हैं या पतली खाते हैं या आपके टेस्ट पर डिपेंड करता है अगर आप गाड़ी खाते हैं तो थोड़ा सा बेशन और एड़ कर लीजे और अगर पतली खाते हैं तो उतना ही बेशन काफी है क्योंकि सब के घर अपने हिसाब से कड़ी बनती कड़ी को हम कम से कम 12-15 मिनिट तो पकाते ही है नहीं तो उसका कच्छापन अच्छा नहीं लगता है और जब यह पकने वाली होती है उसकी थोड़ी देर पहले ही हम इसमें मसाले आड़ करेंगे जब तक हम इसे इसी तरह से उबलने देंगे अब कड़ी को बलते हुए 10-12 मिनिट तो हो चुके हैं अब हम यहां डाले रहे हैं इसमें धनिया पाउडर तो यहां मैं देर चमच के करीब धनिया पाउडर डाल रही हूं और आदी चमच लाल मिच पाउडर इसे इसका कलर भी अच्छा हो जाएगा और कड़ी में एक बहु और फिर हमारी कड़ी लग सकती है इसलिए बीच बीच में आप भी ला दीजिएगा मसाली डालकर हमने एक दो मिनिट और कड़ी को पका लिया है अब मैं गैस को कर दे रही हूं बंद अब यह मिट्टी का बढ़ता न है इसलिए गैस बंद होने पर भी थोड़ी देर इस तरह से उबाल आते रहेगा इसमें अब हम इसमें लास्ट में डाल दे रहे हैं हरी धन बहुत ही टेस्टी हमारी कड़ी तयार हो गए है अब आप इसे गर्मा गर्म चावल के साथ या रोटी के साथ सब्सक्राइब करके खा सकते हैं तो आप भी इसे जरू ट्राइब करें रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर करें चैनल पर पहली बारा है तो अरुड़ कि समय और टॉड़ के साथ ऑे रगलै करें तो